Tally Prime को ओपन कर लीजिए। सबसे पहले मैं आपको शो करती हूँ कि कैसे हम परचेस की एंट्री करेंगे जो हम फूड एंड बेवरेज परचेस करने वाले हैं। तो गेटवे ऑफ Tally से आपको वी प्रेस करना है, राइट हैंड साइड से परचेस वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए। चेंज मोड पे क्लिक करके आपको अकाउंटिंग इनवाइस सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ देखिए सप्लायर्स इनवाइस नंबर, तो जो आपके सप्लायर्स का इनवाइस नंबर है वो आप फिल कर लीजिए। जिस पार्टी से आप परचेस करने वाले हैं उस पार्टी का लेजर आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ऑल्ट सी प्रेस करके आप क्रिएट भी कर सकते हैं। अब यहाँ से हम फूड एंड बेवरेज का जो लेजर है वो सेलेक्ट कर लेंगे। ऑल्ट सी प्रेस करके यहीं से फूड एंड बेवरेज का अगर लेजर आपके पास क्रिएट नहीं है तो आप इसको क्रिएट कर सकते हैं। कैसे क्रिएट करना है, इसको हम क्रिएट करेंगे अंडर ग्रुप इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के क्यों, so let me explain you. यहाँ जो फूड एंड बेवरेज आप परचेस करने वाले हैं वो आपके कंपनी के लिए अल्टीमेटली इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होगा। जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा क्योंकि हम इनवाइस परचेस कर रहे हैं जीएसटी वाला। और सेट ऑल्टर जीएसटी में यस प्रेस कर दीजिए। यहाँ पे नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में परचेस टैक्सेबल लेना है। अगर आप लोकल से परचेस कर रहे हैं, इंटर स्टेट से परचेस करेंगे तो not applicable. 28% tax rate apply करते हुए टाइप ऑफ सप्लाई में यहाँ पे गुड्स रख लीजिए एंड इसको आप सेव कर लीजिए। अब यहाँ से फूड एंड बेवरेज का जो भी अमाउंट आप परचेस कर रहे हैं, सपोज कीजिए हमने 2500 प्लस जीएसटी, इसके ऊपर fourteen, fourteen percent C G S T, S G S T apply हो जाएगा। अब ये इनवाइस कंप्लीट हो चुका है। इस टाइप से आप परचेस करेंगे जीएसटी वाले इनवाइस को। अब मैं आपको शो करती हूँ कि जब हम बैलेंस शीट में इसको देखेंगे तो इसके ऊपर जो टैक्स है वो कैसे आपको देखना है। तो गो टू में चलते हैं, यहाँ से हम ओपन कर लेंगे बैलेंस शीट। करेंट लायबिलिटीज़ में एंटर प्रेस कीजिए, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में यहाँ देखिए इनपुट सी जी एस टी, इस पर आप एंटर प्रेस करेंगे तो सितंबर मंथ में आपको शो होगा 350 सी जी एस टी और 350 एस जी एस टी। तो जो टोटल टैक्स अमाउंट है वो हो गया 700। अब जैसा कि ये हमारी, अ, ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में हमारी टैक्स लायबिलिटी शो हो रही है, तो हम यहाँ पे इसका इनपुट तो क्लेम नहीं कर सकते ड्यू टू मैंने आपको बताया कि ब्लॉक ITC. तो चलिए मैं G S T R two reports भी आपको शो कर देती हूँ। तो डेट चेंज कर लेते हैं। G S T R two reports में आप देखेंगे बी टू बी इनवाइसेस के अंडर में, तो ये देखिए जो हमने परचेस किया था Suman Education hub से, यहाँ आपको अमाउंट शो हो रहा है। यहाँ पे ITC आपको अवेल्ड शो हो रही है, जबकि हमें इसकी ITC क्लेम नहीं करनी है क्योंकि ये ब्लॉक ITC है, इसीलिए। तो अब यहाँ पे आपको कैसे एडजस्टमेंट की एंट्री पास करनी है, तो वो मैं आपको शो करूँगी। उसके बाद चलिए मैं आपको शो करती हूँ जैसे कि हमने परचेस किया है तो 2500 प्लस जीएसटी अमाउंट हमने परचेस किया है, 3250 टोटल अमाउंट है। इतना अमाउंट हम पार्टी को पे कर देंगे और जो टैक्स वाली अमाउंट बचती है तो टैक्स वाली अमाउंट हम क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो टैक्स वाली अमाउंट को हमें अपने बुक्स में शो करना होगा एज अ एक्सपेंसेस। तो कैसे एज अ एक्सपेंसेस आप शो करेंगे, सबसे पहले चलते हैं गो टू में और यहाँ से ओपन कर लेते हैं लेजर रिपोर्ट्स, देन लेजर यहाँ पे ओपन कर लूँगी मैं। अब आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे पेबल शो हो रहा है three two thirty two hundred का, तो ये हम पार्टी को पे कर देंगे। तो यहाँ पे ऑल्ट ए प्रेस करके वाउचर को मैं ऐड कर लेती हूँ और इन पार्टी को हम पे कर देंगे सो that party का जो लेजर है वो नील हो जाए। उसके बाद जो एडजस्टमेंट की एंट्री करनी है वो मैं आपको शो करूँगी। तो सबसे पहले हम पे कर देते हैं पार्टी को, यहीं से हम ऑल्ट ए प्रेस करेंगे और पेमेंट वाले वाउचर को आपको सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हम यहाँ पे पे करने वाले हैं, इसीलिए हम पेमेंट वाउचर को सेलेक्ट करेंगे। डेट चेंज कर लीजिए, जिस भी डेट में आप पे करेंगे वो डेट आपको चेंज कर लेना है। पार्टी को हम कर देंगे डेबिट, अपने बैंक को हम कर देंगे क्रेडिट। इस टाइप से इस एंट्री को हम सेव कर लेते हैं। अब लेजर आप देखेंगे नील हो चुका है। अब जो एडजस्टमेंट की एंट्री पास करनी है वो मैं आपको शो कर देती हूँ, क्योंकि ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस के अंडर में हमारा जो टैक्स वाला अमाउंट है वो शो होगा, तो वो शो ना हो इसीलिए यहीं से ऑल्ट प्रेस करके जर्नल वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए। स्टेट टैक्स पे क्लिक करके टाइप और ड्यूटीज़ में आपको जीएसटी सेलेक्ट करना है। नेचर ऑफ एडजस्टमेंट में reversal of input tax credit ये सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि हम यहाँ पे रिवर्सल कर रहे हैं जो कि इनपुट टैक्स जो ITC है वो हम क्लेम नहीं कर सकते, इसलिए रिवर्सल की एंट्री हम पास करेंगे जर्नल एडजस्टमेंट के थ्रू। यहाँ पे हमें एक लेजर की रिक्वायरमेंट होगी, तो ऑल्ट सी प्रेस करके यहीं से टैक्स ऑन एक्सपेंसेस का लेजर हम क्रिएट करेंगे। इस लेजर के थ्रू हम एडजस्ट करेंगे जो हमारी टैक्स वाली अमाउंट थी उसको हम यहाँ पे एडजस्ट करेंगे। लेजर कैसे क्रिएट करना है, टैक्स ऑन एक्सपेंसेस का लेजर आप क्रिएट करेंगे अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के इसलिए क्योंकि जो हमारा जो भी टैक्स वाला अमाउंट है हम उसको एडजस्ट कर रहे हैं एज अ एक्सपेंसेस। तो यहाँ पे जो भी टोटल अमाउंट है वो फिल कर लीजिए, जैसे कि 700 था तो डेबिट हो जाएगा। अब यहाँ पे C G S T S G S T हो जाएगा क्रेडिट। तो यहाँ पे रेट मेंशन करना है आपको 28% था। टैक्सेबल वैल्यू जो है वो मेंशन कर दीजिए। तो हमारा जो टैक्सेबल वैल्यू था वो 2500 रुपीज़ था, तो यहाँ 2500 हम कर देंगे मेंशन। अगर आप चाहें तो इनवाइस में से देख भी सकते हैं। तो यहाँ पे C G S T S G S T three fifty three fifty था, तो C G S T S G S T हम three fifty three fifty credit कर देंगे। नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं कि ये एडजस्टमेंट की एंट्री है जो कि ब्लॉक ITC है, हम क्लेम नहीं कर सकते, तो नरेशन में आप डिटेल में मार्क कर दीजिए। अब आप यहाँ देखेंगे तो चलिए अगेन हम चलते हैं गो टू में चल के मैं आपको शो करती हूँ जो बैलेंस सबसे पहले देख लेते हैं टैक्स ऑन एक्सपेंसेस वाला लेजर। आप देखेंगे तो आपको 700 डेबिट साइड में शो होगा। चलिए बैलेंस शीट को ओपन कर लेते हैं। ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में इनपुट सी जी एस टी में जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए सितंबर मंथ में आपको 350 डेबिट साइड 350 क्रेडिट साइड में शो हो रहा है, यानी कि जो हमारा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में अमाउंट था अब आपको यहाँ पे शो नहीं होगा क्योंकि हमने एडजस्टमेंट एंट्री के थ्रू उसको एडजस्ट कर लिया है। तो इसी टाइप से आप भी कर सकते हैं टैली। सबसे पहले GST portal को लॉगिन कर लीजिए और यहाँ से आपको अपना पीरियड सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पीरियड में आपको Reverse चार्ज को मेंशन करना है। तो यहाँ से मैं आपको शो कर देती हूँ। तो यहाँ जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे थ्री बी शो होगा। यहाँ आप देखेंगे तो आपको G S T R three B show होगा। तो जब आप G S T R three B file करते हैं, अपने टैक्स को फाइल करते हैं, तो इस कॉलम पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जैसे स्क्रॉल डाउन आप करेंगे नीचे तो आपको यहाँ पे एलिजिबल ITC का टेबल शो हो रहा है। ये रेड में आपको इसलिए शो हो रहा है क्योंकि जो हमारी ITC हमारे G S T R two B में थी उससे हमने ज़्यादा अवेल कर लिया है, इसीलिए ये रेड कलर में शो होता है। अदरवाइज़ ये ब्लू कलर में ही आपको शो होगा। जब आप G S T R three B file करते हैं तो वहाँ पे आपको जो आपकी ITC है वो ऑटो पॉपुलेटेड वहाँ पे आ जाती है, शो करती है। जिन जिन से आपने परचेस किया है जब वो अपनी रिटर्न फाइल करते हैं तो वो डेटा ऑटोमेटिकली यहाँ पे अप, अपडेट हो जाता है। जो आपकी ITC है वो G S T R two B में जो शो होती है वो यहाँ पे अपडेट हो जाती है ऑटोमेटिकली। जैसे कि अगर आप फूड एंड बेवरेज का परचेस करते हैं तो जो आपने परचेस किया है ये आपके लिए ब्लॉक ITC है, इसका आप ITC क्लेम नहीं कर सकते हैं। बट जिनसे आपने परचेस किया है जब वो अपनी G S T R one return file करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपके G S T R two B में ऑटो पॉपुलेट होगा, वहाँ पे शो होगा। आप सभी को पता है कि हम वही ITC ले सकते हैं जो G S T R two B में हमें शो होती है। बट जब आप G S T R two B reconciliation करते हैं तो वहाँ पे आपको पता चल जाता है कि कौन सी ब्लॉक ITC है जिसका आपको ITC क्लेम नहीं करना है। तो आप डाटा प्रिपेयर करके रखिए। जब आप इस पर क्लिक करेंगे एलिजिबल ITC में तो यहाँ देखिए सबसे पहले जो कॉलम नंबर ए है वहाँ पे आपको ऑल अदर ITC, जितनी भी आपकी ITC G S T R two B में है यहाँ पे ऑटो पॉपुलेट होती है, आपको शो होती है। तो यहीं पे अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप माइनस कर सकते हैं जो भी आपको Reverse करना है, जो आपकी ब्लॉक ITC है आपने डाटा प्रिपेयर किया होगा वहाँ से आप यहाँ पे माइनस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहें तो माइनस करके अमाउंट शो कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको यहाँ पे नीचे अलग से कॉलम मिलता है वहाँ पे आप Reverse ITC को शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे एज it is इस अमाउंट को रहने दीजिए। यहाँ पे जैसे ही जो आपके G S T R two B में डेटा होता है, अगर इससे ज़्यादा अगर आप अवेल करेंगे यहाँ पे तो ये जो टेबल है वो रेड कलर में हो जाएगा। अगर उससे कम करेंगे तो यहाँ पे कोई भी रेड नहीं होगा, उससे ज़्यादा अगर आप करते हैं तो वैल्यू जो है वो रेड कलर में आपको शो होती है। तो जो आपकी ITC है आप उसको ऑल अदर ITC को एज it is रहने दीजिए।
उसके बाद नीचे आपको बी कॉलम में ITC Reverse का ऑप्शन शो होता है, जिसमें कि यहाँ देखिए आपको मेंशन है क्लियरली कि सेक्शन 70 सबसेक्शन 5 जो कि ब्लॉक ITC के लिए है, वहाँ पे मेंशन होता है कि कौन-कौन सी ITC block है जिसका आप ITC claim नहीं कर सकते हैं। तो इस कॉलम में जो भी ITC block है जो आपको Reverse करना है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। यहाँ आपको असेसेबल वैल्यू डाल देना है, IGST, CGST, SGST amount आप यहाँ पे फिल कर लीजिए और यहाँ पे Reverse आप शो कर दीजिए। तो जैसे ही यहाँ पे आप बी कॉलम में वो अमाउंट शो करेंगे IGST, SGST, C. Next question आपके माइंड में अराइज हो रहा होगा कि ऑल अदर ITC में हमने माइनस नहीं किया है, जो हम ITC Reverse करना है हम टोटल क्लेम कर रहे हैं, तो क्या इसका हमें, अ, जो इंटरेस्ट है वो पे करना होगा, क्योंकि जो हमें ITC लेनी नहीं थी वो भी हम यहाँ पे अवेल कर रहे हैं। तो यहाँ पे कोई भी आपको इंटरेस्ट नहीं करना है क्योंकि सेम मंथ में हम क्लेम कर रहे हैं और सेम मंथ में हम यहाँ पे Reverse भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको मेंशन कर देना है। सी कॉलम में आप देखेंगे आपको net ITC available A minus B, तो ए यानी कि ऑल अदर ITC जो है उसमें से माइनस हो जाएगा बी, जो आपने Reverse शो किया है कि ये हमारी ब्लॉक ITC हम इसे नहीं लेंगे, तो आप Reverse कर रहे हैं गवर्नमेंट को, तो यहाँ पे आपको ऑटोमेटिकली माइनस करके आपकी जो नेट पेबल है वो शो होगा और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो इस टाइप से अगर कोई ऐसी ITC है जो ब्लॉक ITC के अंडर में आता है और आपको उसको Reverse करना है तो इस तरीके से आप Reverse कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो GST portal पे आपको इस तरीके से मेंशन करना है अपनी Reverse ITC को। एंट्री कैसे करनी है Tally Prime में वो मैंने इसके प्रीवियस वीडियो में अपलोड कर दिया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो block ITC on food and beverage आप इस तरीके से सर्च करके देख सकते हैं उस वीडियो को, तो एंट्री कैसे करना है वो भी आपको पता चल जाएगा।